Hi guys, this is er great, welcome back to the channel. इस बढ़ती गर्मी में मैंने भी बना लिया है एक मिनी Cooler. यह बहुत ही सुंदर बना है और जितना सुंदर यह देखने में लगता है उतना सुंदर यह ठंडी हवा भी देता है। तो आइए इसका बनाने का प्रोसेस जानते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेने हैं तीन इंच के पीवीसी पाइप्स और उसे हेक्सा ब्लेड से काट करके हमें आग में सेक लेना है। आग में सेकने के बाद यह पूरा स्ट्रेट हो जाएगा। इसी तरह से हमें सभी पाइप्स को सीधा कर लेना है। उसके बाद ये रहा बॉटम का पट्टी और फ्रंट का पट्टी मैंने कुछ इस तरह से काट रखा है सर्कल में, और ये रहा हमारा बैक वाला पट्टी। बैक वाला पट्टी जैसा तैसा रहेगा और ये दोनों है हमारा लेफ्ट एंड राइट वाला पट्टी। इसको स्क्वायर में मैं काटा हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो फ्रंट वाला पट्टी है इसको मैंने गोल कैसे काटा, ये देखिए यहाँ पर मैं सोल्डिंग आयरन से थोड़ा सा इसको छेद कर लिया, उसके बाद हेक्सा ब्लेड से काटा है मैंने। इसका गैप पंखे के ब्लेड से थोड़ा सा ज्यादा होगा। अब हमें चारों तरफ के पट्टी को चिपका लेना है। सबसे पहले मैं फ्रंट साइड के पट्टी को चिपका रहा हूँ और चिपकाने के लिए यहाँ पर मैं Super Glue का यूज कर रहा हूँ। इसका अगर साइज का बात करें तो यहाँ पर मैंने 35 बाय 23 बाय 23 सेंटीमीटर का लिया है। इसके साइड्स को चिपकाने के बाद हमें सैंड पेपर से रगड़ करके कुछ इस तरह से स्मूथ कर लेना है। उसके बाद जहाँ जहाँ पे गैप छुटा हुआ है वहाँ पे हमें बॉन्ड टाइट को यूज करके चिपका लेना है। यहाँ पर मैं चारों तरफ से गैप ढक देता हूँ ताकि जब इसमें हम पानी डालेंगे तो पानी लीक ना हो। बॉन्ड टाइट पानी को भी लीक नहीं होने देता है, इसीलिए हर जगह इसको चिपका देना। और अब इस बॉक्स के बाहर साइड में चिपका देता हूँ बॉन्ड टाइट को, क्योंकि लेबल होने के बाद यह अच्छा दिखेगा। बॉन्ड टाइट सूखने के बाद हमें इस डब्बे में पानी भर के भी चेक करके देख लेना है कि कहीं पानी लीकेज तो नहीं है। अगर कहीं लीकेज निकल जाता है तो वहां पर फिर से बॉन्ड टाइट चिपका लेना। मेरे इस डिब्बे में पानी लीकेज नहीं है। तो मैं इस Cooler में इस 12 वोल्ट डीसी मोटर को यूज करने वाला हूँ हवा के लिए। इस मोटर को लगाने के लिए एक पीवीसी पाइप के अंदर में डाल लेना है। यह मेरा अंदर नहीं जा रहा था तो मैं आग में सेक करके कुछ इस तरह से अंदर डाल लिया हूँ इस मोटर को इस पीवीसी पाइप के अंदर में। और इस तरह के छोटे-छोटे चार पीस पीवीसी पाइप को काट लेना है हमें। उसके बाद उसे हमें चिपका देना है मोटर लगे हुए पीवीसी वाले पाइप में। गाइस, चिपकाने के लिए मैं Super Glue और बॉन्ड टाइट दोनों का यूज किया हूँ ताकि यह एकदम मस्त सा टाइट पकड़े रहे। अब नेक्स्ट में हमें इसे चिपकाना है Cooler के फ्रंट साइड वाले पट्टी में, जिस साइड में हमारा हवा आएगा। इसे बढ़िया से चिपका लेना। पहले मैं Super Glue से चिपकाता हूँ, उसके बाद इसमें भी मैं बॉन्ड टाइट से चिपका देता हूँ। फिर यह सूखने के बाद मोटर को टेप से चिपका लेता हूँ। उसके बाद टॉप के एंगल वाले पट्टी को भी मैं चिपका देता हूँ। और अब हमें स्विच LEDs के लिए गैप बना लेना है। तो यहाँ पर मैं सोल्डरिंग आयरन से गैप बनाता हूँ। ये पहला स्विच होगा हवा के लिए और दूसरा स्विच होगा Water Pump के लिए। और ये दो LEDs है हवा के लिए और तीसरी एलईडी है Water Pump के लिए। और इस साइड में मैं पावर सप्लाई को कनेक्ट करूंगा।
नेक्स्ट में मेरे फेवरेट पार्ट को करना है, यानी कि पेंटिंग। पेंटिंग मैं यहाँ पर व्हाइट कलर का स्प्रे पेंट यूज कर रहा हूँ। आप कोई सा भी कलर यूज कर लो जो आपको पसंद है। पेंटिंग मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था यह पेंट करने में, तो मैं इसके चारों तरफ को पेंट कर लेता हूँ।
इस Cooler को पसीना आ रहा है, दिखाऊं, देखो ये।
पेंट सूखने के बाद कितना मस्त लग रहा है यार। फाइनल बन जाने के बाद और भी मस्त लगेगा। तो आगे बनाने के लिए हमें खस को लेना है और खस को हमें बालू चालने वाला नेट में कुछ इस तरह से बांध लेना है। बांध करके हमें तीन लेयर में तैयार करना है, क्योंकि इस Cooler में हम तीन लेयर को यूज करने वाले हैं। खस वही होता है जो Cooler में यूज किया जाता है। नेक्स्ट में गाइस खस के इन तीनों लेयर को हमें इस Cooler में चिपका लेना है। चिपकाने के लिए मैं ग्लू स्टिक का यूज करता हूँ, क्योंकि Super Glue से यह नहीं चिपक रहा था। अब हमें लेना है तीन पीवीसी पाइप इस तरह के और उसमें छोटे-छोटे छिद्र कर लेने हैं। उसके बाद लेना है एक बड़ा सा पाइप और उसमें तीन छेद करके लेबलिंग पाइप को हमें डाल करके पैक कर देना है। और गाइस जो छोटे-छोटे तीन पीवीसी पाइप्स थे उनको भी हमें पैक करके कुछ इस तरह से बना लेना है। अब हमें लेना है एक Water Pump. यहाँ पर 12 वोल्ट डीसी का खुद का बनाया हुआ Water Pump यूज कर रहा हूँ। इस Water Pump का आउटलेट वाला पाइप कनेक्ट होगा जो बड़ा वाला पीवीसी पाइप है उसके इन में। इन सारे पीवीसी पाइप्स को आपस में कनेक्ट कर लेने के बाद हमें इसे लगाना है Cooler में। Cooler में लगाना है कुछ इस प्रकार से, ताकि जो हमने तीन पीवीसी पाइप में छोटे-छोटे छेद किए थे उसका पानी गिरना चाहिए खस में, तब खस भीगेगा हमारा और ठंडी हवा आएगी। इन सारे को मैं ग्लू स्टिक और Super Glue से चिपकाता हूँ। यह चिपकने में मुझे बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहा था, चिपक ही नहीं रहा था, बार-बार उखड़ जा रहा था। तो मैं दोनों का यूज़ करके इन पाइप्स को चिपका देता हूँ।
यहाँ पर मैंने Water Pump को नीचे लगाया और Water Pump वाला पाइप ये आया और यहाँ से ये टोटल पानी यहाँ पे आके स्टोर होगा हमारा। उसके बाद यहाँ से तीन जगह डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा वाटर। एक चला जाएगा इस वाले पाइप में जो कि इस वाले को भिंगाएगा, और दूसरा चला जाएगा इस वाले पाइप में जो कि इस वाले को भिंगाएगा, और फिर तीसरा ये वाला पाइप में चला जाएगा, तीसरा इस वाले, अ, खस को भिंगाएगा, जिस कारण से हमारा जो कूलिंग सिस्टम बढ़िया बना रहेगा और नीचे से वहाँ पे पानी रहेगा, सारा पानी हमारा ऊपर आएगा। तो ये सिस्टम मैंने कुछ इस तरह से अभी तक सेटअप किया हुआ है। Water Pump का वायर वाइट वाला आया हुआ है और ये है मोटर का वायर, दोनों ये यहाँ पे आया हुआ है। यहाँ पे अभी कनेक्शन होगा इन दोनों का, स्विच और LEDs में, और इस साइड में लगेगा हमारा पावर सप्लाई।
तो मैं इन सारे कंपोनेंट्स को लगा लेता हूं और इस सर्किट डायग्राम के अनुसार से मैं वायरिंग्स कर लेता हूं। यह सर्किट डायग्राम आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो।
पावर सप्लाई यहाँ पे आया, उसके बाद ये पॉजिटिव पावर सप्लाई दोनों स्विच में गया और दोनों स्विच के आउटपुट से चला गया हमारा दोनों मोटर्स में और दोनों LEDs में। यहाँ पर तीन LEDs है, लेकिन दो ग्रीन वाले LEDs मान लो कि सेम है क्योंकि दोनों को कॉमन कर रखा है मैंने। उसके बाद यहाँ से आउटपुट चला गया और नेगेटिव डायरेक्ट LEDs का तीनों का कॉमन है और मोटर्स के भी नेगेटिव यहाँ पे कॉमन है। तो कुछ इस तरह से वायरिंग्स मैंने इसमें किया हुआ है।
वायरिंग्स कंप्लीट होने के बाद हमें टॉप वाले पट्टी को भी लगा लेना है और इसे थोड़े बहुत ही Super Glue दे करके चिपकाना है, ताकि अगर कभी बाद में फॉल्ट आ जाए अंदर में तो इस Cooler को ऑपरेशन करने में आसानी होगा। इसे उखाड़ के बाद में हम इसका ऑपरेशन कर सकते हैं। अब हम इसके टॉप वाले पट्टी को भी पेंट कर लेते हैं और जहाँ से हवा आएगा, हवा को कंट्रोल करने के लिए भी इस तरह के फिल्टर मैं बना रखा हूँ, तो उसको भी मैं पेंट कर लेता हूँ। और उसे मैं यहाँ पे गोल्डन कलर से पेंट कर रहा हूँ क्योंकि यह अलग कलर रहेगा तो दिखने में अच्छा लगेगा। तो नेक्स्ट में हमें पंखे के ब्लेड को लगा लेना है। यहाँ पर मैं इस पंखे का यूज़ कर रहा हूँ, यह काफ़ी हवा दे देता है, तो मैं इस ब्लेड को लगा करके हवा के डायरेक्शन मोड़ने वाले को भी चिपका देता हूँ। और बस सात मिनट में ही बन के रेडी हो चुका है हमारा मिनी Cooler. आपके लिए सात मिनट है, लेकिन मेरे को तो चार दिन लगे हैं पूरे इसको बनाने में। तो गाइज वीडियो को लाइक कर देना। और इसको यूज करने से पहले मैं इसमें पानी डाल लेता हूँ, नहीं तो ये ठंडी हवा नहीं देगा। तो हाँ जी दोस्तों, देखा आपने यह Cooler सुंदर के साथ साथ में कितना बढ़िया हवा भी देता है। आप मेरा यकीन करो तो ठंडी हवा भी देता है। मस्त ठंडी हवा आ रही थी इस Cooler से, मुझे बहुत मजा आया इस Cooler को बना के। अगर आपको भी मजा आया यह वीडियो देख के तो लाइक कर दो यार, और चैनल में नए हो तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर दो। तो बाय गाइज, मिलता हूँ किसी दूसरे वीडियो में।